Hello dear students, I am Vishika Khanna from Rainwood Children's Academy Students, आज हम पढ़ेंगे वर्ण माला Students, वर्ण माला भाषय की सबसे छूटी एकाई क्या होती है? वर्ण और आज हम उनी वर्णों की माला को पढ़ेंगे अब वर्ण माला को वर्ण माला क्यों कहा गया है? ये तो वर्ण है तो जैसे हम पहले पढ़ते हैं और क्या है? एक वर्ण लेकिन जब हम इस पूरी पंक्टी को पढ़ते हैं जैसे औ, आ, ई, ई, उ, उ, र, ये हमने इस पूरी पंक्टी को पढ़ा तो ये क्या बन की? माला जिस प्रकार एक फूल है जब तक उर्ण शाखा पर है, तब तो कि फूल है जब नों बहुत से फूलों को तोड़कर उसको इधागे में बानते हैं तो उसकी क्या बन जाती है? माला अब उन क्या कहलाते है? फूल माला उसी प्रकार वर्णों की माला को क्या कहते है? वर्ण माला अब वर्ण माला कितने प्रकार की होती है? वर्ण माला दो प्रकार की होती है इसके जो दो भेद हैं वो है, पहला है स्वर्ण और दूसरा है व्यंच स्वर्ण कोन से होते हैं? मैं आपको बताने जाने हूँ पहला है यह क्या है स्वर और यह होते हैं कितने हैं चुलो मेरे साथ काउंट करेंगे तो कुल स्वर कितने हुए अब हुँ पढ़ेंगे व्यंजन वर्ण माला का दूसरा भाग याने कि व्यंजन व्यंजन के भी भागोते हैं जिस प्रकार व्यंजन के भी भागोते हैं उसी प्रकार व्यंजन के भी भागोते हैं और इसके चार भागोते हैं आइडा आता है हमारा इसपर्श व्यंजन, इसपर्श व्यंजन कौन-कौन से हैं, कावर्ग, जावर्ग, तावर्ग और पावर्ग, ये कौन से व्यंजन हैं, इसपर्श व्यंजन, फिर आता है हमारा दूसरा भाग, अंतस्त व्यंजन, ये अंतस्त व्यंजन कौन-कौन से है यवर यानि की य, र, ल, व, उसके बाद आता है वियंजन का तीसरा भाग उच्मे वियंजन उच्मे वियंजन है श, पेट पटा श, छोटा स, ह, और अंद में आता है इसका चोथा भाग संयूंत वियंजन सइन की व्यंजन है अक्षा, ट्र, ग्या, श, तो ये इनको हम जब हम काउंट करते हैं तो ये टोटल आते हैं 37 तो तेरा हो गए हमारी स्वर और 37 हो गए व्यंजन तो वर्ण माला में कुल किते वर्ण हुए अब हम इसको जोडेंगे तो ये बनते हैं 50 तो स्टूडेंट्स मैंने आप भी आपको वर्ण माला पढ़ाई तो इसी से संबंदित मेरे आपसे 4 प्रशन है पहला प्रशन है वर्ण माला किसे कहते हैं दूसरा प्रशन है वर्ण माला के कितने वेड होते हैं तीसरा प्रश्ण है वर्ण माला में कुल स्वरंग की संख्या कितनी है और चौथा कोशन है वर्ण माला में संयुत व्यंजन कितने होते हैं तो स्टूडेंट्स जिस तरीके से मैंने ये वीडियो बनाकर आपको ये चैप्टर पढ़ाया है आपको भी इन प्रश्णों के उत्तर वीडियो बनाकर ही मुझे भेजने हैं धन्यवाद